Welcome back to my channel. और आप ये साड़ी देख रहे हैं, आप सोच रहे होंगे कि आज क्या हो रहा है इस साड़ी में। तो मैं आपको बता दूँ कि ये साड़ी तार में उलझ गई थी तो फट गई है, तो इसमें रफू करना था क्योंकि ये बहुत ही महँगी साड़ी है और बहुत सुंदर भी है। तो मैंने सोचा जब रफू कर ही रहे हैं तो क्यों ना ये वीडियो आपके साथ शेयर किया जाए, तो हो सकता है कि इस वीडियो से आपकी थोड़ी बहुत हेल्प हो जाए। तो इसके लिए मैंने इसी के मैच का कपड़ा लिया है, जो, जो हम पीको करवाते हैं साड़ी में तो जो इसके मतलब कपड़ा बचता है काटते हैं तो, तो वो मैं हमेशा रख लेती हूँ। तो आप लोग भी वो कपड़ा ऐसे जैसे निकला करे तो रख लिया करो, क्योंकि कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है उस कपड़े की। वैसे हम साड़ी में से तो काट नहीं सकते हैं। तो ये कपड़ा इसी साड़ी का ही है और जो ये फट गया था इसके नीचे हमने इसको कपड़े को लगा दिया है। और सावधानी से लगाएं आप, क्योंकि मतलब जो, जो भी फटा है कपड़ा उसके बिल्कुल ठीक नीचे से रखना है। और जो इसमें धागे वगैरह निकल रहे हैं तो वो छोटी कैंची से हम काट देंगे। और ये देखिए हमने ये कपड़ा रख लिया है। और जो तुरपाई वाली सुई होती है पतली, उसमें मैचिंग का धागा डालकर और पहले इसे हम इसमें फ़िक्स कर लेंगे ताकि ये हिले नहीं। तो इस तरह से हमने ये रख के और बहुत छोटी-छोटी स्टिच करके इसे हमने फ़िक्स कर लिया है मैचिंग का धागा लेके। और ये धागे साइड से छोटे-छोटे निकल रहे थे तो वो मैंने काट दिए हैं, क्योंकि फिर वो बाद में दिखते हैं तो वो अच्छे नहीं लगते हैं। तो इस तरह से ये कपड़ा जो है वो फिक्स कर लिया है। सिलाई आपको बहुत छोटी लगानी है ताकि वो दिखाई नहीं दे। और रफू करना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, बहुत सिंपल काम है, आसानी से हम कर सकते हैं। और कभी भी कोई भी महँगी साड़ी है या कोई भी कपड़ा है अगर फट जाता है तो हम घर पे आसानी से उसे कर लें, रफू तो हो जाता है। इसके लिए थोड़ी सी बस आपको अपनी अकल थोड़ी सी लगानी पड़ती है, तो कोई भी काम है वो मुश्किल नहीं होता है, तो आप लोग ऐसे आराम से कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने बहुत छोटी-छोटी सिलाई लगा के और उसे धीरे-धीरे करके सिल लिया है। बिल्कुल बारीक सिलाई लगानी है कि वो दिखाई नहीं दे।
और जो कढ़ाई करने वाला फ्रेम आता है, अगर आप चाहें तो वो उस पर फिक्स करके आप लोग कर सकते हैं, क्योंकि उससे जो कपड़ा है वो आसानी से फिक्स हो जाता है, हिलता नहीं है। तो मेरे पास फ्रेम था नहीं तो फिर मैंने उसे ऐसे ही कर लिया है। तो सिलाई बहुत छोटी छोटी लगानी है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और देख लीजिए, ये एक हमने सिलाई लगा ली है। देख लीजिए आप बिल्कुल भी नहीं दिखाई दे रहा है कि यहाँ से ये कपड़ा फटा था और ये बिल्कुल अच्छी तरह से सिल गया है और दिखाई नहीं दे रहा है। उसके बाद ये थोड़ी बहुत जो सिलाई है, और क्योंकि ये स्टोन वाली साड़ी है तो इसमें थोड़ी सी अपनी क्रिएटिविटी करके हमने इसे बिल्कुल पहले जैसी ही बना लिया है। जो सिलाई दिख रही थी उस पर हमने फेविकॉल से जो आता है चिपकाने के लिए, उससे हमने इसमें जो स्टोन है वो फिक्स कर लिए हैं। और देख लिए ये डिज़ाइन थोड़ी सी चेंज हो गई है, लेकिन ये क्योंकि स्टोन इसमें पहले से लगे हुए थे तो इसमें हमने जो कपड़े वाला फेविकॉल आता है जिसे फैब्रिक ग्लू, तो उससे हमने इसे चिपका लिया है। तो इस तरह से ये नई डिज़ाइन भी हो गई है और साड़ी भी हमारी वैसे ही हो गई है। कोई इतना ध्यान नहीं जाता किसी का कि ये स्टोन कहीं ज़्यादा है कहीं कम, वो तो डिज़ाइन सी है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके हमें बताइए, और अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching my video.